दोस्तों, आप अपने इमरजेंसी के समय में एक बड़ी अमाउंट की लोन लेना चाहते हो किसी एप्लीकेशन से, तो आप आ सकते हो एक Tata Neu एप्लीकेशन की तरफ। दोस्तों, ये एप्लीकेशन टाटा ग्रुप की एप्लीकेशन है, तो नो डाउट आप इस पर 100% भरोसा कर सकते हो। और साथ ही में दोस्तों, ये कंपनी जो लोन प्रोवाइड करती है वो एक एनबीएफसी अप्रूव कंपनी के थ्रू ही प्रोवाइड करती है, तो आप इस पर 100% भरोसा कर सकते हो। और उसी के साथ इस कंपनी में आपको बड़ी अमाउंट की लोन मिलेगी। आप यहाँ पर पूरे 10 लाख रुपया तक की लोन ले सकते हो, सिर्फ आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक बैंक स्टेटमेंट के आधार पर। अब दोस्तों, यहाँ पर किसी किसी केस में तो बैंक स्टेटमेंट भी नहीं पूछा जाता, सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर लोन मिल जाती है। और उससे भी अच्छी बात कि अभी एक कंपनी में एक ऑफर चल रही है जिसमें आप अभी लोन अप्लाई करते हो तो बहुत सारे लोगों को यहाँ पर जीरो प्रोसेसिंग फीस पर लोन मिल रही है। अगर आपको जीरो प्रोसेसिंग फीस पर लोन मिलेगी तो आपकी लोन बहुत ही सस्ती हो जाएगी, क्योंकि जितनी लोन अमाउंट आपकी अप्रूव हुई होगी उतनी पूरी के पूरी लोन अमाउंट आप अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकोगे। और बाकी एप्लीकेशन के कंपैरिजन में दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप रखोगे तो बाकी एप्लीकेशन के मुकाबले यहाँ पर इंटरेस्ट आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा। तो अगर ऑलरेडी इंटरेस्ट तो कम ही मिलेगा, साथ ही में प्रोसेसिंग फीस भी जीरो हो जाएगी, तो आपकी लोन बहुत सस्ती हो जाएगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम Tata Neu एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने का A to Z complete process बताएंगे। तो अगर आपको भी इमरजेंसी में पैसों की जरूरत पड़ जाए, अगर आप एक बड़ी अमाउंट के लोन लेना चाहते हो तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको ये video pasand aaye तो एक like जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चले दोस्तों, चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको सारा प्रोसेस लाइव प्रूफ बता देते हैं।
दोस्तों, अगर आप भी Tata Neu एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो तो सबसे पहले प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अदरवाइज इस एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके भी आप ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और सबसे पहले यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर हमें परमिशन को अलाउ कर देना है। जैसे हम यहाँ पर परमिशन अलाउ करेंगे तो हम पहुँच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब होम पेज में आप देखोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट एक्सप्लोर करने को मिलेंगे। दरअसल Tata Neu एप्लीकेशन से आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर लोन लेने के लिए ऊपर एक सेक्शन दिखेगा, जिसमें यहाँ पर आप देखोगे तो एक लोन का सेक्शन दिखेगा, ऊपर ऑफर लिखा हुआ है, उस पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर लोन की सारी जानकारी बताई हुई है कि 10 लाख रुपए तक की लोन इस कंपनी से आप ले सकते हो, जिसमें 10.49% से इंटरेस्ट रेट स्टार्ट होगा। 10 मिनट के अंदर आपकी लोन अप्रूव हो जाती है, 100% डिजिटल प्रोसेस रहेगा और अप टू 60 महीने का टेन्योर मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर इसका एनबीएफसी पार्टनर भी बताया हुआ है, जिसमें है टाटा कैपिटल, केची, डीएमआई फाइनेंस और क्रेजी बी। यहाँ पर ये चारों एनबीएफसी के थ्रू ही लिमिट प्रोवाइड की जाती है और ज़्यादातर personal loan Tata capital के थ्रू प्रोवाइड की जाती है। ये भी एक टाटा का ही प्रोडक्ट है। अब दोस्तों यहाँ पर लोन लेने के लिए सबसे पहले हमें ऑफर चेक करना होगा। अब ऑफर चेक करने के लिए नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा चेक your offer, simple हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमसे यहाँ पर दोस्तों कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो हमें यह सारी परमिशन को एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा यस I agree, उस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देना है।
उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन देनी होगी। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा फर्स्ट नेम एंटर करना है, मिडल नेम है तो एंटर करना है, अदरवाइज ये ऑप्शनल है। उसके बाद लास्ट नेम एंटर करना है, जो हमारे पैन कार्ड में हो सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर हमारा जेंडर सिलेक्ट करना है। नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर हमारा current pin code number enter करना है, टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और वैलिडेट डिटेल पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें सबसे पहले ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करना है। ऑक्यूपेशन में हमें सिलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। अब यहाँ पर दोस्तों अगर हम सैलरीड पर्सन सिलेक्ट करते हैं तो उस हिसाब से यहाँ पर हमें डिटेल फिल करनी होगी। यहाँ पर हमारी मंथली सैलरी एंटर करनी है, यहाँ पर हमारा कंपनी का नाम, कंपनी की ईमेल आईडी और पर्सनल ईमेल आईडी हमें देनी है। और अगर आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट करोगे तो उस हिसाब से यहाँ पर डिटेल सेलेक्ट करनी होगी। तो यहाँ पर दोस्तों Tata Neu एप्लीकेशन से अगर आपको लोन लेना है तो आपको यहाँ पर सैलरीड पर्सन ही चूज करना है। यहाँ पर आपको कोई भी सैलरी स्लिप नहीं देनी होगी। अब यहाँ पर दोस्तों एक प्रॉब्लम आएगी कि आपको यहाँ पर कंपनी का ईमेल आईडी देना होगा, लेकिन कंपनी का ईमेल आईडी में आप इस प्रोटॉन मेल का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे केस में मैंने देखा है कि ये प्रोटॉन मेल यहाँ पर कंपनी के ईमेल आईडी में चल जाता है, तो आप एक बार ट्राई करके देख सकते हो। ठीक है, मैं आज जिस भाई का लोन अप्लाई कर रहा हूँ वो एक सैलरीड पर्सन है, तो हम उसकी डिटेल यहाँ पर फिल करेंगे। अब ये सारी डिटेल फिल करने के बाद टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे प्रोसीड करेंगे तो अब हमारी डिटेल दोस्तों सारी वेरीफाई में जाएगी। हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिबिल स्कोर वगैरह चेक होगा, तो हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना होगा और अभी हमें यहाँ पर तुरंत ही एक लोन ऑफर मिल जाएगी। यहाँ पर एक से दो मिनट का समय लगता है, तो हमें यहाँ पर दो मिनट तक वेट करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे केस में देखोगे तो हमारे इस बाइक को यहाँ पर साठ हज़ार रुपये की ऑफर आई है। यहाँ पर आप लाइव प्रूफ देख सकते हो। और यहाँ पर इस ऑफर में बताया गया है कि जीरो डॉक्यूमेंटेशन है, अट्रैक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट है और फ्लेक्सिबल टेन्योर यहाँ पर इसको मिलेगा। अब यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है, तो नेक्स्ट करते ही हमारे लोन की सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी, जिसमें साठ हज़ार रुपये की लोन है, तीन हज़ार दो सौ तिरसठ रुपया हर मंथ ई एम आई पे करना होगा, चौबीस महीने का टेन्योर मिला है, सत्ताईस परसेंट इंटरेस्ट पर ये लोन यहाँ पर मिली हुई है। तो मैंने जैसे दोस्तों पहले बताया था कि बाकी एप्लीकेशन के मुकाबले यहाँ पर इंटरेस्ट कम ही रहेगा। बाकी एप्लीकेशन में आपको छत्तीस परसेंट इंटरेस्ट देखने को मिलता है, लेकिन इसमें सत्ताईस परसेंट इंटरेस्ट पर यहाँ पर लोन मिली है। और ये भी आपके सिबिल स्कोर पर डिपेंड करेगा। अगर आपका सिबिल स्कोर इससे भी अच्छा होगा तो यहाँ पर आपको उससे भी कम इंटरेस्ट पर लोन मिलेगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हम प्रोसेसिंग फीस देखोगे तो यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस अभी जीरो है दोस्तों। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर हमें लोन अमाउंट सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। इस केस में हम चाहे तो चालीस हज़ार रुपये से लेकर साठ हज़ार रुपये के बीच में से कोई भी लोन अमाउंट ले सकते हैं और यहाँ पर हमें टेन्योर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम बारह मंथ से लेकर चौबीस महीने का टेन्योर यहाँ पर हम सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे लोन अमाउंट, टेन्योर वगैरह सिलेक्ट करने के बाद नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू टू केवाईसी, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है और अब हमें यहाँ पर केवाईसी करना है। अब केवाईसी में सबसे पहले हमें यहाँ पर आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो आधार कार्ड के डिटेल में यहाँ पर बताया गया है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। ठीक है, तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू केवाईसी, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। उस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है। यहाँ पर हमारे कैप्चा कोड शो करेगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है।
जैसे एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ऑटो में ही फिल हो जाएगा और हमारा आधार कार्ड ऑटो में ही वेरीफाई यहाँ पर हो जाता है। उसके बाद हमारे सामने आधार कार्ड की सारी डिटेल आ जाएगी कंफर्मेशन के लिए, जिसमें हमारा फोटो, हमारा नाम, एड्रेस वगैरह रहेगा, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला बॉक्स पर टिक करना है और कंफर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो ये लोन हमें टाटा कैपिटल के थ्रू मिली हुई है, तो ज़्यादातर personal loan दोस्तों यहाँ पर टाटा कैपिटल के थ्रू ही मिलती है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हम कंफर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ऑटो पे सेटअप करना होगा और एक बैंक डिटेल देनी होगी जिस बैंक अकाउंट में हम लोन अमाउंट लेना चाहते हैं। यहाँ पर दोस्तों अलग अलग बैंक डिटेल हम नहीं दे सकेंगे। यहाँ पर जिस बैंक हम यहाँ पर देंगे उसमें ही ऑटो पे सेटअप भी होगा और उसी में ही हमारी लोन अमाउंट भी आएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें सबसे पहले बैंक सेलेक्ट करना है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद नीचे यहाँ पर हमारा आईएफएससी कोड एंटर करना है, यहाँ पर हमारा अकाउंट नंबर एंटर करना है, दोबारा से वही अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना है और हमारा अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है कि सेविंग है या करंट है। उसके बाद वेरीफाई बैंक डिटेल पर क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई बैंक डिटेल पर क्लिक करेंगे तो हमारे बैंक में एक रुपया भेजा जाएगा बैंक डिटेल वेरीफाई होने के लिए। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें ऑटो पे सेटअप करना होगा। अब ऑटो पे सेटअप यहाँ पर दोस्तों हम दो तरीके से कर सकते हैं, हम नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं और डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। लेकिन हमेशा एक बात ख्याल रखनी है कि आपको कभी भी डेबिट कार्ड से ऑटो पे सेटअप नहीं करना है, क्योंकि डेबिट कार्ड से ऑटो पे सेटअप करने में कुछ फीस लगाई जाती है। अभी एप्लीकेशन वाले तो फीस नहीं लेंगे, लेकिन आपके बैंक वाले आपसे फीस चार्ज करेंगे। तो ये बात का आपको ख्याल रखना है कि आपके पास अगर नेट बैंकिंग है तो आपको डेबिट कार्ड से कभी भी ऑटो पे सेटअप नहीं करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर दोस्तों हम नेट बैंकिंग सिलेक्ट करेंगे तो हमसे यहाँ पर दोस्तों नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड पूछा जाएगा। वो यहाँ पर हमें एंटर करके नेक्स्ट करेंगे तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें फिलअप करना है और कन्फर्म पर क्लिक करना है। जैसे हम कंफर्म करेंगे तो हमारा ऑटो पे सेटअप की सारी डिटेल आई जाएगी, इसे एक बार हमें अच्छे से देख लेना है। देखने के बाद यहाँ पर हम सबमिट करेंगे तो हमारा ऑटो पे सेटअप यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें एडिशनल डिटेल देनी है। अब एडिशनल डिटेल में यहाँ पर हमारा फादर नेम एंटर करना है, मदर नेम एंटर करना है और हमारा ऑफिस का पूरा एड्रेस यहाँ पर देना है। एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू में पूरा एड्रेस देंगे, लैंडमार्क यहाँ पर देंगे, पिन कोड नंबर यहाँ पर देंगे और टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करके रिव्यू एप्लीकेशन पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों यहाँ पर हम रिव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब अगर हम हमारे लोन पर इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो हम यहाँ पर हमारे लोन पर इंश्योरेंस भी कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो इसे हम स्किप भी कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर इसे स्किप करेंगे। जैसे स्किप करेंगे तो हमारे लोन की सारी डिटेल हमारे सामने आ जाएगी, जिसमें हमारी लोन कितनी रहेगी, हमें कितना रिपेमेंट करना होगा, वो सारा कुछ यहाँ पर बताया हुआ है। उसे एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारी सारी डिटेल यहाँ पर दोस्तों सबमिट हो जाएगी और हमारी सारी डिटेल रिव्यू में चली जाएगी और हमारा एप्लीकेशन नंबर वगैरह भी यहाँ पर दे दिया जाएगा। अब यहाँ पर बताया गया है कि आपकी एप्लीकेशन रिव्यू होने में बहत्तर घंटे तक का समय लग सकता है। बहत्तर घंटे के अंदर अगर आपकी एप्लीकेशन अप्रूव होती है तो आपकी लोन अमाउंट डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप tata neu एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। मैंने जिस भाई का लोन अप्लाई किया है वो भाई एक सैलरीड पर्सन है, तो उसे आसानी से लोन मिल चुकी है। लेकिन दोस्तों अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में आते हो फिर भी आपको लोन मिल सकती है। मैंने जैसे वीडियो में बताया है कि इस एप्लीकेशन में आपको एक वर्क ईमेल आईडी देनी होगी। अब वर्क ईमेल आईडी में आप पोर्टल मेल का यूज़ करके देख सकते हो। अगर वो ईमेल आईडी चल जाती है तो यहाँ पर आपको सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में भी लोन मिल जाती है। ठीक है, तो चलो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये video pasand आई होगी। अगर video pasand आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलो दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।